हेलो, कैसे हैं आप? आप सभी का स्वागत है और सभी विद्यार्थी जुड़ जाइए Catch the Math में। 20 नंबर सेट आज हम कवर करने वाले हैं। आज आप लोगों के लिए काफी इंटरेस्टिंग ये रहने वाला है सेट। आइएगा स्टार्ट करते हैं। Maths by Sahil sir, quick tricks by Sahil sir official, दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर आपको पीडीएफ मिलती है। सफलता का शॉर्टकट्स नहीं होते, बस मेहनत करो, अच्छी मेहनत करो, कंटेंट सॉलिड पढ़ो, आपको अपने आप मिल जाती है। जी बिल्कुल, अपने आप, बस मेहनत करते रहो। ये मत सोचो कि कितना कर रहे हो, बस करते रहो और आप लोग देखेंगे कि आपकी चीजें सारी सेट हो चुकी हैं। पेपर में भी आपसे सारे प्रश्न बनेंगे, बस आप मेहनत करिए। साथ के साथ आप जो बेस्ट फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं उसकी बेस्ट प्राइस आपको 16 तारीख तक मिल रही है नवरात्रि के उपलक्ष्य में। आरआरबी बैच 1899 में मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस सब कुछ, जनरल नॉलेज और जनरल साइंस भी साथ में, और बूस्टर बैच भी साथ में मिलता है। और सभी रेलवे एग्जाम के लिए यही बैच लेना है, बार बार कहीं भटकना नहीं है और ना हम भटकने देंगे आपको। जिनको अच्छा कंटेंट पढ़ना है वो ज्वाइन करके पढ़ाई कर रहे हैं, और जिनको घूमना है वो छह, छह, चार जगह चार अलग अलग एग्जाम के लिए बैच लेते हैं और होता नहीं है कुछ भी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि maths foundation, reasoning foundation, science foundation इतने इतने का मिल रहा है आप लोगों को। ये 16 तक मिलेगा केवल। आरआरबी बैच में जुड़े, सभी एग्जाम की तैयारी इसी बैच से हो जाएगी। एडिशनल कोर्सेज भी आपको इसके अंदर मिलते हैं, जैसे कि अभी बूस्टर है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है उन बच्चों को, मिलता है ना, बेनिफिट्स मिलते हैं। तो 599 में आप अगर आप इंडिविजुअल मैथ लेना चाहते हैं, रीजनिंग लेना चाहते हैं, साइंस लेना चाहते हैं, वो ले सकते हैं एप्लीकेशन पर। ठीक है, ये टेस्ट सीरीज की एप्लीकेशन है, वहां टेस्ट सीरीज भी आपको मिल जाएगी अगर आप लेना चाहते हैं। एक्सप्रेस बैच 9 10 11 चलता है सुबह, डीपीपी चलती है, डेली प्रैक्टिस प्रोग्राम 3 बजे, 6 बजे और 10 बजे। बूस्टर प्लान आ चुका है जिसके बारे में मैं चर्चा कर रहा था, ये 199 का है 16 तारीख तक, उसके बाद ये 299 का हो जाएगा। क्लास चालू हो चुकी है। कल 11 बजे मैं कंप्यूटर की टेंशन भी खत्म कर दूंगा 20 नंबर की। आप सभी लोगों को पूरी तैयारी का प्लान बता दूंगा, आप लोग तैयारी भी करना शुरू कर देना। कंप्यूटर, कंप्यूटर आ रहा है इसके, ये किसके लिए है? ग्रेड 1 सिग्नल के लिए है, जो टेक्नीशियन का जो लेवल 5 का पोस्ट है ये उसके लिए है स्पेशली। हाँ, तो लेवल, अ, ग्रेड 3 वालों के लिए नहीं है, ठीक है। और कल 3 बजे हम ये करने वाले हैं। कितने लोग, मजा आ गया भाई, हैं? कितने लोगों के मन से आवाज आ रही है कि सर ये हो गए मजे ही मजे हैं। चलो स्टार्ट करें आज का सेशन। ओके, सो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देता हूं, ये लीजिए। आपका समय शुरू होता है आपका अब, और देखते हैं आज कितने नंबर लेकर आते हो।
किसी कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या का तीन बटे पाँच लड़कियाँ हैं, बाकी लड़के हैं। तो अगर मैं बॉयज़ और गर्ल्स की बात करता हूँ तो बाकी तो लड़के हैं, दो अनुपात और तीन अनुपात में लड़कियाँ हैं, टोटल पाँच है। यदि लड़कियों की संख्या का दो बटे नौ और वह लड़कों की संख्या का एक बटे चार एबसेंट है तो कितना प्रेजेंट है? तो लड़कियों का दो बटे नौ यानी कि एबसेंट है तो सात बटे नौ प्रेजेंट है, और लड़कों का एक बटे चार एबसेंट है तो तीन बटे चार प्रेजेंट है। तो कितना हिस्सा प्रेजेंट है? तो हम ये कह सकते हैं सर जी ये हो गया सर जी छः बटे चार, तीन बटे दो, और ये कह सकते हैं सर सात बटे तीन। तो तीन तीन नौ, सात दूनी चौदह, चौदह और नौ कितना हो जाएगा तेईस बटे छः। ये छः नहीं है, हाँ आपको ये छः देखना है टोटल क्वांटिटी में। तो जो ये पाँच रेशो था ना उसका भी डिवाइड कर दीजिए कि तीस में से तेईस प्रेजेंट है। ये पाँच रेशो भी डिवाइड होगा क्योंकि वो भी तो रेशो में ही है बेचारा, वो कहाँ से आएगा, कोई अलग अलग नवाब थोड़ी है वो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखो भाई कौन करता है। देखिए ये एक है, ये प्लस है, अब यहाँ भी एक मल्टीप्लाई में है लेकिन मैंने उसको लिख दिया टू माइनस का वन, आपको भी तकलीफ ना हो इसी वजह से। A minus B A plus B, तो ये हो गया सर ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। इन दोनों का कितना हो जाएगा, ये ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। इन दोनों का कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सर ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। इन दोनों का कितना हो जाएगा, ये ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। इन दोनों का कितना हो जाएगा, ये ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। इन दोनों का कितना हो जाएगा, ये ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। एक पहले से ही आए हैं, प्लस दो की पावर चौंसठ माइनस का वन, तो two raised power sixty four. अगला।
वस्तु के अंकित मूल्य का एक्स परसेंट प्रत्येक की दो क्रमिक छूट के बाद इतने रुपए में बराबर है, अंकित मूल्य इतना है तो एक्स का मान बताओ। दो क्रमिक छूट दी है यानी कि एक्स से वाई एक बार और एक्स से वाई एक बार, यानी कि आपका जो अंकित मूल्य है वो 920 है और आप कितने में सेल आउट कर रहे हो? अच्छा, इतने रुपए की एकल छूट है, इतने रुपए की तो एकल छूट है, तो इसमें से ये घटाना पड़ेगा। तो 920 में से 331.20 घटाना है, आठ, नौ में से एक गया तो आठ, और 91 में से ग्यारह में से तीन गया तो आठ, ठीक है। और बताओ सर, हम्म, अब देखना भाई पाँच सौ अट्ठासी पॉइंट आठ आ रहा है क्या, घटा के देख लो एक बार यार। हाँ, फुल कॉन्फिडेंस में घटाना आना चाहिए आपको। अब नहीं आता घटाना तो बात अलग है, उसके लिए तो फिर डॉक्टर को बुलाएंगे, ठीक है। बाकी पाँच सौ अट्ठासी पॉइंट आठ आ गया। यहाँ ये लिखना है क्योंकि ये सेलिंग प्राइस है, ख़त्म नहीं हुई है पिक्चर। अब हटा दो, चलो। अब हम ये कह सकते हैं कि सर जी पॉइंट हटाया, जीरो लगा दी। अब आप इसको काटना शुरू करो, और तेईस से काटा मैंने इसको चार सौ बार, मैंने कहा भाई तेईस दूनी छियालीस, तो अट्ठावन में से छियालीस गया तो I think मुझे लगेगा बारह बच रहा है, फिर आ गया आठ, एक सौ अट्ठाईस, तो तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, या आया तीन, तेईस छिकी एक सौ अड़तीस। अब बैठ गया जुगाड़। अब अंडर रूट लोगे तो ये हो जाएगा सर बीस और ये हो जाएगा सोलह। कितने की छूट आ रही है? चार की, बीस के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, यानी कि बीस परसेंट आंसर आ गया। तो आपकी जो एकल छूट आ रही है वो ट्वेंटी परसेंट की एकल छूट आ रही है, ट्वेंटी परसेंट। कितनी आ रही है? Twenty percent. अगला करिए, किसी धनराशि पर दस परसेंट प्रति वर्ष की ब्याज दर से दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज का अंतर दे रखा है, तो मूलधन क्या होगा? भाई लाइक शेयर भी दबा कर करते रहे मजे से, फिर देखो सिलेक्शन नहीं होगा क्या? बिल्कुल होगा। अब बोलोगे सर लाइक शेयर का सिलेक्शन से क्या ताल्लुक? अरे आप पढ़ोगे तो सिलेक्शन, लाइक करोगे, लाइक करोगे तो अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा तो बस और मेहनत की जाएगी, और करी जा रही है दमादम मस्त कलंदर। देखिए भैया दो साल की बात कर रहे हैं हम लोग, दो साल के लिए हम जानते हैं प्रिंसिपल दर का स्क्वायर, सौ का स्क्वायर और ये दो साल का डिफरेंस होता है। अब दो साल का जो डिफरेंस होता है वो यहाँ पर आपके सामने कितना निकल कर आ रहा है, पचास। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं प्रिंसिपल आ गया वही फाइव थाउजेंड, प्रिंसिपल आ गया फाइव थाउजेंड। अगला, मान लीजिए कि एक समलंब की दो समांतर भुजाएं दे रखी हैं सर, तो एक नीचे वाली तीस है, ऊपर वाली अट्ठारह है, इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, चौबीस है, ठीक है। अब समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या है, एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग और उनके बीच की दूरी जो कि वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है। तो यहाँ से भुजा आ गई चौबीस और उसका परिमाप आ जाएगा चार गुना भुजा चौबीस चौके छियानवे, तो छियानवे सेंटीमीटर आंसर होगा। अगला करेंगे भाई, कभी भी अगर आपको A square plus one upon A square दे रखा हो तो अगर मान लो A plus one by A निकालना है तो प्लस टू करके अंडर रूट ले लो, यानी कि समझ गए आप, निकल गया। अब आपको A cube plus one upon A cube निकालना है तो क्या होता है, पी क्यूब माइनस का थ्री पी, हजार माइनस का तीस, नौ सौ सत्तर। नेक्स्ट, अगला करिए, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो, कौन से कंसेप्ट से बिलोंग करता है और क्या इसके अंदर होगा।
दूध और पानी का एक कंटेनर दे रखा है जो कि नौ अनुपात आठ में इनका जो अनुपात है ये मिल्क और वाटर का है। अब आप क्या मिला रहे हो इसके अंदर, घोल में 8.5 लीटर पानी मिला दिया जाता है, यानी कि ये अगर आपके सामने पानी मिलाने वाली बात आ गई तो आप ये देखेंगे कि अनुपात उलट जाता है। आप मिला क्या चीज़ रहे हो, पानी, तो आपका क्या चीज़ सेम होना चाहिए, आपका मिल्क का रेशो जो है वो बिल्कुल सेम होना चाहिए, मिल्क का रेशो बिल्कुल सेम होना चाहिए। बिल्कुल हो गया सर। अगर अब मिल्क का रेशो सेम है तो अब आप यहाँ से देखेंगे आठू आठू चौंसठ और नौ नाम इक्यासी, तो कितने यूनिट आपने मिलाया, मेरे हिसाब से सत्रह यूनिट, और सत्रह यूनिट किसके बराबर है, आठ पॉइंट पाँच लीटर के, यानी कि एक रेशो बराबर कितना आ रहा है, आधा लीटर आ रहा है। आपसे क्या पूछा जा रहा है, मूल आयतन बताओ, तो मूल आयतन कितना है, बहत्तर और चौंसठ, तो बहत्तर का आधा छत्तीस तो आपका दूध होगा और चौंसठ का आधा आपका पानी होगा, यानी कि कुल मिलाकर जो मूल मिश्रण होगा उसकी जो कैपेसिटी होगी वो अड़सठ लीटर हो जाएगी। यानी कि शुरुआत में कितना मिश्रण था, अड़सठ लीटर। मजा आ गया भाई, अच्छा लगा आप लोगों को, बहुत बढ़िया भाई साहब, यही तो चीज चाहिए थी। हाँ, अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, करके दिखाओ, खूबसूरत है। जितेंद्र जो भी बैच आपको लेने हैं आप ले लीजिएगा, और अभी ऑफर भी चल रहा है, एप्लीकेशन पर ही मिलेंगे बेटा बैच, है ना। चलिए, पी और क्यू अंक हैं, आ, उसको देखो, ये देखो आपको दे रखा है कि five P nine three two seven two Q eight क्या आ रहा है, एक हजार एक सौ चौदह, तो नौ और सात सोलह और आठ, सोलह और आठ कितना हो जाएगा, चौबीस का चार, हासिल आ गया दो। अब यहां पर कितना आ रहा है सर, आठ और दो दस, एक हासिल तो आएगा ही आएगा। तो सर जी यहां मैं कह सकता हूं चार पी प्लस का क्यू बराबर यहां ग्यारह होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब यहाँ ग्यारह होगा तो एक यहाँ आ जाएगा और एक हासिल आ जाएगा, तो ये तब बैठ पाएगा। समझ में आ गई बात? तो बोले सर गुरुजी ये बढ़िया जुगाड़ है। तो यहाँ मैं कह सकता हूं कि P plus Q की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, सात। तो अब क्या बोला गया है कि Q का अधिकतम मान क्या होगा, तो Q का अधिकतम मान सात हो सकता है अगर मैं P को जीरो रख सकता हूं तो, क्योंकि एक तो न्यूनतम रखना पड़ेगा। ठीक है भाई, अंक निरूपित करते हैं, ठीक है। तो P Q का अधिकतम मान सात हो सकता है।
अगर ये बोल देता कि P आप कुछ नहीं रख सकते, P आप जीरो नहीं रख सकते, तो बात अलग होती, फिर आंसर आता छह, क्योंकि फिर P की वैल्यू एक रखनी पड़ती है अपन को। अभी आप P को जीरो रखो तो Q की अधिकतम वैल्यू निकल जाएगी अपने आप, बस खेल खत्म। अगला प्रश्न देखेंगे भाई साहब। अब कक्षा में कुल छात्रों की संख्या ज्ञात करें सर। यदि कक्षा में कुल लड़के और कुल लड़की, कुछ लड़के हैं और कुछ लड़कियां हैं, तो हमें पूछा गया है इस स्टेटमेंट और कंक्लूजन कथन वाला क्वेश्चन है। अब इस एक कक्षा में दस लड़के हैं, दस लड़के हैं, ठीक है। अब एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों से दो अधिक है, तो मैं अगर कुल छात्रों की संख्या पूछूंगा तो मेरे को दोनों ही स्टेटमेंट पता होने चाहिए, तभी मैं कर पाऊंगा, अदरवाइज मैं कर ही नहीं पाऊंगा। तो both statement one and two are sufficient, both की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट होंगे तो हो पाएगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल वाली प्रॉपर्टी, और इसके ऊपर मैं सेशंस भी लेकर आने वाला हूं, शॉर्ट सेशन, तो उसके लिए भी रेडी रहिए भाई। जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल पर जुड़ जाइए। एप्लीकेशन अपना इसी नाम से है, quick tricks by Sahil sir. देखो भाई, टेन पैंतीस कॉट पचपन, कॉट अठहत्तर टेन बारह, साइन एक सौ साठ और ये सेक चालीस और ये, तो इनमें फर्क है। अब मैं इनके लिए तो सेटिस्फाइड हूं कि यार ये वन वन हो जाएगा क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बन रहा है, क्योंकि ये बराबर होते हैं। प्लस यहां पर आती है मुद्दे की बात कि क्या हम ये कह सकते हैं कि साइन, अब 160 की वैल्यू आप करते हो तो क्या इसको आप 180 डिग्री माइनस का 20 लिख सकते हो क्या? तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? अब ये उसी क्वाड्रेंट में आ रहा है, तो ये अगर कहते हैं कि साइन का साइन रहेगा और ये साइन 20 है, बहुत बढ़िया भाई। अब ये साइन 20 है, बहुत अच्छी बात है ये तो फिर। अब इसी तरह से ये कितना हो जाएगा, ये भी 180 माइनस, लेकिन ये नेगेटिव में आएगा क्योंकि ये आपका ये उस क्वाड्रेंट में नहीं आ रहा, माइनस का कॉस 40।
बात समझ पाते हो क्या आप? नहीं समझ पाते हो तो मेरे से मेरे से मिलो। यहाँ पर अब मैं इसको लिख सकता हूं कि साइन 160 ये साइन 20 हो गया, ये साइन 20 है, ये कॉस 20 है, तो ये कितना आ गया भाई टेन ट्वेंटी। इसी तरह से यहां मैं देखा सेक 40 और ये माइनस, तो यहां हो जाएगा सर जी माइनस सेक और कॉसेक, सेक और कॉस, सेक और कॉस, तो ये सेक स्क्वायर 40 हो जाएगा और माइनस का वन। किसी को कोई दिक्कत? कोई दिक्कत भाई साहब बता दो भाई साहब। बोले सर कौन दिक्कत नहीं है। तो क्या होगा जवाब? जवाब तो ये हो गया सर माइनस वन से वन कट गया, आंसर आ गया sir one plus ten twenty और माइनस का सेक स्क्वायर फोर्टी, ये आंसर आएगा जो कि आंसर डी होगा आपका। ठीक है, अब जो ए दे रहे हैं ना, महान आत्मा है भाई। अगला प्रश्न देखिए भाई, टाइम एंड वर्क से। बेटा जो हम काम कर रहे हैं उसी से इंक्रीज होगी स्पीड, बूस्टर जो कर रहे हैं उसी से इंक्रीज होगी स्पीड। स्पीड इंक्रीज करने का सिर्फ एकमात्र इलाज है, कोई दवाई नहीं आती। मैंने मार्केट में खूब पूछा कि मैंने कहा हमारे स्टूडेंट्स की स्पीड नहीं बढ़ रही है पढ़ाई में, तो मार्केट ने कहा भाई साहब इसकी कोई दवाई नहीं है, बस प्रैक्टिस करते जाओ, अपने आप बढ़ती जाएगी। X प्लस चार व्यक्तियों द्वारा x प्लस पांच दिनों में किया गया कार्य x माइनस पांच व्यक्तियों द्वारा x प्लस बीस दिनों में किए गए कार्य के बराबर है। X स्क्वायर प्लस का पांच एक्स प्लस का चार एक्स प्लस का बीस, एक्स स्क्वायर प्लस का बीस एक्स माइनस का पांच एक्स माइनस का सौ।
एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर चला गया, पंद्रह में से नौ गया तो छह एक्स बराबर एक सौ बीस और एक्स बराबर हो गया बीस, और ये रहा आपका जवाब। अगर आपने दे दिया है तो बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे बेटा, करो। तो ये एक बड़ा बढ़िया एक सीरीज कहते हैं इसे, जहां एक इंटू दो आ रहा है, दो इंटू तीन आ रहा है ऐसे। तो यहाँ एक फॉर्मूला काम आता है, एक अपॉन डिफरेंस पहली संख्या और माइनस लास्ट। तो डिफरेंस कितना आ रहा है, दो और एक का एक, पहला हो जाएगा वन अपॉन वन, लास्ट हो जाएगा वन अपॉन हंड्रेड। तो हंड्रेड में से एक गया तो नाइन्टी नाइन अपॉन हंड्रेड, तो पॉइंट नाइन नाइन। अगला करें भाई कि एक संख्या चौरासी से उतनी ही अधिक है जितनी वो 108 से कम है, उस संख्या का इतना परसेंट का इतना परसेंट का दुगना ज्ञात करो सर। Good question. हाँ बेटा, बेसिक से ही पढ़ाया जाता है हमारे बैचेस में, और जो बूस्टर बैच आते हैं उनकी प्राइस तो हम बहुत ही कम रखते हैं, और जो फाउंडेशन होते हैं उनकी प्राइस भी बहुत ही कम रखते हैं, जिससे आप अफोर्ड कर सको और एक अच्छी एजुकेशन पा सको। एक संख्या 84 से उतनी ही अधिक है जितनी 108 से कम है। 84 से कितनी अधिक है? इतनी। उतनी ही किससे कम है? 108 से कम है। तो वह संख्या निकलकर आने में कोई गुंजाइश नहीं होने वाली है, क्योंकि वो आ जाएगी वन नाइन्टी टू बटे दो, यानी कि दो नाम अट्ठारह और दो छिकी बारह, नाइन्टी सिक्स वो संख्या आ जाएगी। अब बोला क्या गया सर, उस संख्या का सैंतीस पॉइंट पांच परसेंट यानी कि नाइन्टी सिक्स का तीन बटे आठ और एक सौ सत्तासी पॉइंट पांच कितना हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट प्लस सात बटे आठ, तो ये हो गया कितना, पंद्रह बटे आठ।
आठ से काटा कितनी बार, बारह अट्ठे छियानवे, चार दूनी आठ, चा, चार तिया बारह, चार दूनी आठ। आंसर पॉइंट में ही आएगा भाई, और तो क्या ही जिंदगी। हम्म चलिए चलिए अगला करेंगे भाई। वो मैथ का ही बूस्टर है बेटा वो। ओहो सॉरी सॉरी सॉरी, क्या बोला गया है? दुगना बताना है भाई, उसका दुगना बताना है, तो आंसर होगा कितना, डबल कर दीजिए, 135 होगा। देखो यहां तक सॉल्व करने के बाद ये भी पढ़ना जरूरी होता है, हम नहीं पढ़े तो हमारी गलती हो गई, और ऐसी गलतियां बहुत सारे बच्चों से भी हो जाती हैं, एग्जाम में भी होती हैं, तो बच्चे बेटा अगर हम गलतियां नहीं करते, अगर हम पहले से ही आपको कह देते दो से गुणा कर लो, तो रियलाइज ही नहीं हो पाता। आप सोचते हैं हाँ ठीक है नॉर्मल बात है, लेकिन यहां गलत करके आपको पता लग जाएगा कि यार हाँ ये गलतियां हो सकती हैं, जेन्युइन बात है। जुनाइन। अब एबीसी एक समकोण त्रिभुज है, यदि समकोण बनाने वाली दो भुजाएं दे रखी हैं आपको, तो भीतर बने वृत्त की त्रिज्या क्या होगी? आप ये समझदार वाली बातें कर रहे हैं मेरे साथ कि ये तीन और ये चार और ये वाली हो जाएगी पांच। तो अगर एक अंतर्वृत्त बना हुआ है तो उस अंतर्वृत्त की त्रिज्या क्या हो जाती है दोस्तों, ये कहते हैं इनर रेडियस। तो अंतर्वृत्त की जो त्रिज्या हो जाएगी वो चार प्लस तीन सात माइनस का पांच बटे दो, यानी कि दो बटे दो एक। और अगर आपसे पूछी जाए बाह्य वृत्त की त्रिज्या तो आपकी हाइपोटेनस यानी कि कर्ण का आधा। अगला करो, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना, सेल्फ रियलाइजेशन करना कि कौन सा कंसेप्ट लग सकता है। अगर आप वो ही बता दोगे ना तो आपको भी अच्छा लगेगा और हमें भी कि यार हाँ कुछ कर रहे हैं हम लोग। आशीष बेटा अपनी एप्लीकेशन पर ये सब नहीं होता है ना, अब अपनी खुद की एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir. सुबह से बावला हो रहा है बेचारा ये, कभी दूसरे नाम से आ रहा है, कभी तीसरे नाम से आ रहा है। ठीक है चलो, जिंदगी है इसकी, जी लेने दो उसको।
एक ट्रेन एक समान गति से 450 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि 5 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती है तो समान दूरी को एक घंटे कम समय लगता है। यदि सामान्य गति में से 315 किलोमीटर दूरी करने कितना समय लगेगा? तो आप देखिए सर, निंजा टेक्निक साढ़े चार सौ किलोमीटर की दूरी है। सामान्य गति से अगर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक भी होती ना तो स्पीड का डिफरेंस पाँच आ रहा है और एक घंटे कम समय लगता है, ये टाइम डिफरेंस है। चार सौ पचास इंटू पाँच, ऐसे टुकड़े कर दो महाराज, ऐसे टुकड़े कर दो। मैंने कहा ले भाई ले, पैंतालीस और पचास हो गए, जिनका गैप पाँच आ रहा है देखो। ठीक है सर, ये सामान्य स्पीड हो गई आपकी पैंतालीस। तो बस इस 315 किलोमीटर को सामान्य गति से 45 की स्पीड से तय करने में कितना टाइम लगेगा? I think seven hours, सात घंटे। हाँ सात घंटे। एक बच्चा कह रहा है सर बोर्ड का कलर ब्लैक रखिए। बेटा ब्लैक रखते हैं ना तो जैसे कोई बच्चा पीपीटी प्रिंट आउट निकलवाना चाहता है तो प्रिंट आउट जब निकलवाता है ना तो ब्लैक कलर की पीपीटी का जो प्रिंट आउट होता है वो बिल्कुल काड़ो खुसक आवे भैया, बिल्कुल काड़ो खुसक, तो मतलब नहीं है ना उसका। हाँ अब जैसे इसका प्रिंट निकलवाओगे तो सफेद आएगा, उसके ऊपर काला फॉन्ट चमकेगा। मान लो आप काले का प्रिंट निकलवाओगे, डार्क मैंने बैकग्राउंड कर दिया तो बिल्कुल काला आएगा, तो वो दिखेगा ही नहीं बेटा उसमें कुछ। हाँ और वो फिर उसकी बेचारे की इंक और खत्म हो जाएगी, तुमसे वो दुगने पैसे लेगा फिर वो। अगला प्रश्न करिए चलिए भाई। इनको भाई वो ऑस्कर दे दो सबको। वो, वो कह रहा है सर ग्रीन कर लो। अरे तो गधे ग्रीन कर ले, चाहे लाल कर ले, चाहे पीला कर ले, जब प्रिंट निकालेगा तो काला ही निकल कर आएगा, ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट। कैसा बात कर रहा है भाई यार। अंजाम गुलिस्ता क्या होगा, हर डाल पे उल्लू बैठा है, हैं? और क्या बात की है भाई साहब। सर हरा कर लो सर, काला मत करो, हरा कर लो, हरा निकल जाए। <laughs> काला ही निकलेगा, व्हाइट व्हाइट निकलता है बस, बाकी सब ब्लैक एंड व्हाइट में एक ही कलर होता है, ब्लैक या व्हाइट। ठीक है। आ, एक ऊंचे मीनार पर खड़ा एक मनुष्य एक कार को अपनी ओर समान गति से आता हुआ देखता है। वो कहता है कार आ गई, कार आ गई, कार आ गई। अवनमन कोण 30 डिग्री है और 45 डिग्री होने तक 12 मिनट का समय लगता है। ये वही वाला केस है डबल एंगल वाला। यहां पर तो देखा उसने 30 डिग्री है, यहां से देखा तो अल्टरनेटिव एंगल, और 45 डिग्री होने तक तो यानी कि यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस उसने कवर करी उस ट्रेवलिंग डिस्टेंस में उसको 12 मिनट का समय लग चुका है।
क्वेश्चन ने कहा हम कुछ नहीं कह रहे। तो इत, इसके बाद कितनी देर में वह मीनार के पास पहुंच जाएगी, यानी कि यहां पहुंच जाएगी, तो ये कितनी देर में पहुंच जाएगी? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई साहब। अब आपको दिखाते हैं, बहुत यहां कुछ भी नहीं है आपके पास, कोई जवाब नहीं दे सकते आप। क्यों? कुछ है ही नहीं ना, कहाँ है बताओ? सही कह रहे हो सर, डेटा वेटा ही नहीं है कुछ भी। एक ही चीज लगानी है, टाइम टाइम का खेला है और ये दिल अकेला है कि अगर ये डी दूरी को 12 मिनट में तय करता है तो ये दूरी कितनी हो जाएगी? Common sense, D by two root three plus का वन, पता होना चाहिए, यही होती है ये दूरी। तो तो यहां यही वाली बात है कि अगर डी दूरी को तय करने में 12 मिनट का वक्त लगता है तो D by two root three plus one को तय करने में कितना लगेगा? तो 12 गुणा रूट तीन प्लस वन बटे दो, दो से काट दिया भैया, छह इंटू रूट तीन की वैल्यू होती है एक पॉइंट सात तीन दो प्लस का एक, छह गुणा दो पॉइंट सात तीन दो। देख रहे हो मजेदार चीज, छह दूनी बारह, छह तीन अठारह और एक उन्नीस, छह सात बयालीस और एक तैतालीस, छह दूनी बारह और चार सोलह पॉइंट उनतालीस। तो सोलह मिनट और उनतालीस सेकंड नहीं है ये, अरे भाई गड़बड़ हो जाएगी, चौबीस, तो सोलह मिनट चौबीस सेकंड। पॉइंट उनतालीस का मतलब क्या होता है? पॉइंट चालीस मिनट, और पॉइंट चालीस मिनट को घंटे में बदलेंगे, साठ का गुणा करना है। हाँ सब प्रिंट कोई नहीं निकलवाता है, किसके पास पैसा है इतना? अब वो भी तुम ही सोच लो भाई, किसके पास नहीं है, किसके पास है। बस तुम्हारी समस्या तुम्हारी समस्या है, तो बाकी सब बच्चे तो कह ही नहीं रहे। अब तुम्हारी वो पर्सनल है कि तुम्हें काला चाहिए, हम काला नहीं कर सकते बेटा, ठीक है, क्योंकि मेरे को एक बंदे का फोन आया, बोले सर प्रिंट निकालने में दिक्कत आती है, तो मैंने उसकी भी सुनी, ठीक है। चलिए, तो पंचायती की बजाय क्वेश्चन पर ध्यान दें। अगला प्रश्न आपके सामने रखता हूं मैं, ये लीजिए भाई। लव कुमार, नाई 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 तुम्हारे सिर में बाल कितने? नाई से तुमने पूछा कि नाई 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 मेरे सिर में बाल कितने, तो बोले जजमान अभी बता देता हूं, तुम्हारे सामने आ जाएंगे, गिन लेना आराम से। तो जो तुम बार बार कमेंट कॉपी पेस्ट कर रहे हो, डाउनलोड करके देख लो, चल जाएगी तो ठीक है और नहीं चलेगी तो कोई बात नहीं है।
चलो, किसी 112 सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त को एक आयत के रूप में परिवर्तित किया जाता है। अब व्यास इतना इसका है तो रेडियस हो गई छप्पन सेंटीमीटर। अब रेडियस छप्पन सेंटीमीटर है और इस छप्पन सेंटीमीटर का मतलब होता है टू पाई आर, और टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात और आर की वैल्यू छप्पन, और इसको बराबर कर लिया आपने आ, दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई के। बात समझ में आ गई? तो दो से दो काट गया, सातों आठों छप्पन, आठ दूनी सोलह, एक सौ छिहत्तर, और लंबाई और चौड़ाई का रेशो आ रहा है सोलह रेशो, तो एक रेशो की वैल्यू हो जाएगी सोलह एकम सोलह, सोलह एकम सोलह, ग्यारह रेशो, तो छोटी भुजा हो जाएगी सतहत्तर, बड़ी भुजा हो जाएगी निन्यानवे। नेक्स्ट, अगला करिए। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा ये बताओ आप। तो एक्स और वाई का रेशियो कितना है भाई? नौ बटे दो है। नौ बटे दो में से एक गया तो सात बटे दो। नेक्स्ट, औसत बताइए सर। भाई आओ, तीन पॉइंट तीन तीन दो, ये बात अगर तुरंत समझ जाओगे तो मजा आ जाएगा भाई, समझे? बटे चार, चार अट्ठे बत्तीस पॉइंट आठ तीन तीन, नेक्स्ट, बिंदुएं दे रखे हैं, त्रिभुज का केंद्रक बता दो, पता है क्या? हाँ भाई, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का भी एक क्वेश्चन आने वाला है, और ये सरप्राइजिंग चैप्टर्स होते हैं, जैसे कोऑर्डिनेट हो गया, मिसलिनियस के अंदर डाल दिया जाता है, बच्चे बेचारे परेशान हो जाते हैं फिर। और हम पूरा पढ़ाएंगे आपको, ये ध्यान रखना, एक एक पॉइंट टू पॉइंट तैयारी करा के भेजूंगा भाई। जो बच्चा आप शुरुआत करता है तो वो लेट तो है ही वैसे, लेकिन फिर भी कोशिश हमारी रहती है कि अंत तक जिताया जाए जो जीतने के काबिल है। अब देखो भाई ये क्या चक्कर है, बोले ये ऐसा है भाई सेंट्रोइड निकालना है, तो ये होता है X one Y one, X two Y two, X three Y three, तीन निर्देशांक दे रखे हैं। अगर आपको एक्स केंद्रक निकालना है तो वो होता है X one plus X two plus X three बटे तीन। वाई कोऑर्डिनेट निकालना है तो वाई वन प्लस का वाई टू प्लस का वाई थ्री बटे तीन, दो प्लस का तीन प्लस का चार बटे तीन, दो पाँच प्लस का नौ प्लस का एक बटे तीन, ये तीन आ गया, ये आ गया भैया पंद्रह पाँच तीन पाँच। इसलिए तो बोलते हैं ज्यादा तीन पाँच मत करो। हाँ। रजत कुमार बेटा, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, जिससे क्या होगा, कंपटीशन होगा कम, बच्चे होंगे खुश। तो अगर किसी की भलाई के लिए अगर आप कोई कार्य कर रहे हो तो उसमें बिल्कुल भी विलंब ना करें और अपनी दिली इच्छा आज ही पूरी करें, त्याग कर। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, करके दिखाइए भाई। देखो दोस्तों क्या करना है, X square A square sec square theta plus B square tan square theta plus two A B sec theta tan theta. Y square की वैल्यू क्या हो जाएगी, B square sec square theta A square tan square theta plus two A B sec theta tan theta. नुक्तो ही घटा दो भाई, नुक तो ही घटा दो, माइनस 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 माइनस, ये खत्म चिन्ह, X square minus Y square, A square common लेने के पश्चात में ये आ रहा है sir sec square minus tan square और B square tan square minus sec square. अब आप मतलब बताओ कि वन प्लस टेन स्क्वायर बराबर क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, तो sec square minus tan square बराबर क्या हो जाएगा वन, ये हो जाएगा माइनस का वन, तो एक्स स्क्वायर माइनस का वाई स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। सर पूरी मेहनत है, बिल्कुल है, अगर आप इसको याद रख सकते हैं तो और भी बढ़िया है। देखो हम बुराई तो कहीं करते ही नहीं है, याद रख सकते हो बहुत अच्छा है, नहीं रख सकते हो तो दस मतलब चालीस पैंतालीस सेकंड लगेंगे बस, सॉल्व हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए। महिमा आपका बेसिक वीक है बेटा, नहीं समझ में आ रहा तो ये गलती आपकी नहीं है, ये गलती है कि आप लेट शुरू कर रही हैं, पहली गलती। दूसरी गलती आपको ये समझ में नहीं आ रहा कि आपको क्यों समझ में नहीं आ रहा है, दूसरी गलती। तो दूसरी गलती पहली गलती पर भारी है। हाँ राजू कह रहा है सर इतना लॉन्ग कौन करेगा, जिसको नंबर लाने होंगे बेटा वो करेगा, जिसको नहीं लाने होंगे वो देखेगा कि लॉन्ग है, है ना। बस पेन चलाने की देरी होती है राजू, अपने आप आंसर आते हैं अगर मैथ करने वाला बच्चा होता है। तुम्हारे क्या टाइपिस्ट से कमेंट चल रहे हैं बस, तो इतना फर्क है बस। तो कहते हैं कि पूत के पांव पालने में दिख जाते हैं, वो तुम्हारे दिख रहे हैं कि तुम काबिल हो या नहीं हो। काबिल बनो, सिलेक्शन बिल्कुल होगा। देखिए ए बी ओ केंद्र वाले एक वृत्त की जीवा है सर, एक ओ केंद्र है, उस वृत्त की जीवा है ए बी, बहुत बढ़िया, हमने ए बी एक जीवा बना दी लो, और ओ आपका ये केंद्र हो गया। डीओसी वृत्त पर डी बिंदु से शुरू होने वाला और सी पर ए बी को इस प्रकार काटने वाला रेखाखंड है। ओहो, मतलब इसको आगे बढ़ाना पड़ेगा और एक इस तरह से एक रेखाखंड बनाना पड़ेगा जो डीओसी है जिसका नाम, और सी पर ए बी को काटने वाला, सी पर ए बी को बढ़ा दिया आगे, यहां पर काट रहा है और इसका नाम डी रखना पड़ेगा यहां पर। बीसी बराबर ओडी है, बीसी बराबर ओडी, यानी कि ये भी रेडियस हो गई और ये भी रेडियस हो गई। बीसीडी, बीसीडी ये आपका 20 डिग्री है। एओडी बता दो सर, ए ए ओ डी, ये वाला कोण। चलते हैं कोर्स से करते हैं। ये भी देखो एक रेडियस ही हो गई देखा जाए तो। अब दोनों भुजाएं बराबर, तो इसके सामने का कोण और इसके सामने का कोण भी बराबर, ये तो बात सत्य है। और ये वाला कोण नब्बे डिग्री, बिल्कुल ठीक बात है। चलो अब लगा मैं जुगाड़ पानी। भाई ये तो नब्बे डिग्री हो गया, पर ये व्यास नहीं है, खैर कहाँ से नब्बे डिग्री होगा, वैसे तो नहीं होगा नब्बे डिग्री। हम्म, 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 हम्म। ओ ओ ओ बी सी डी दे रखा है। आप मुझे एक बात बताओ, क्या ये भी रेडियस के बराबर है? तो आप एक चीज बताओ मेरे को, अगर ये आर है, ये भी आर है, तो इसके सामने बीस है तो ये भी बीस हो जाएगा। हम्म, क्यों नहीं, सही बात है, सही सोचे हो मालिक। अगर ये बीस हो गया बेटा तो ये बाह्य कोण आपका चालीस हो जाएगा, दोनों आंतरिक कोणों का योग। ये चालीस है तो ये भी चालीस हो जाएगा, क्योंकि ये रेडियस है, ये रेडियस इसके सामने, इसके सामने ये भी चालीस, वेरी गुड, ये चालीस, ठीक है, हम्म, बहुत अच्छा लगा। अब आप ले लो एंगल ए ओ बी, ये चालीस और ये चालीस अस्सी, तो ये वाला एंगल हो जाएगा सौ, और सौ में अगर ये बीस है एक सौ बीस, तो ये हो जाएगा साठ, और अगर ये साठ है तो ये एंगल कितने हो जाएंगे, साठ और साठ, वही बचा हुआ एक सौ बीस को दो बराबर भागों में बांट दो, तो ए ओ डी पूछा गया है, आंसर आ गया साठ। ये भी पूछता तो सौ भी साठ, ये यानी कि एक, एक, एक समबाहु त्रिभुज बन जाता है ये। गुड क्वेश्चन है, स्टार बना लेना, डाउट है तो पूछ लेना भाई। कैसा लगा क्वेश्चन? हम्म, अगला प्रश्न करिए बेटा। अब सात भूखंडों की उपज दे रखी है सर, माध्यिका क्या होती है? माध्यिका क्या हो जाएगी, सात है ना, तो माध्यिका हो जाती है चौथा पद, सात प्लस एक आठ बटे दो, चौथा टर्म।
चार टर्म्स, और चार टर्म्स अगर हो रहे हैं तो सबसे छोटू क्या है? सबसे छोटू है ये, खत्म, एक, उसके बाद में दो, उसके बाद में तीन और चौथा 175। तो 175 आपकी क्या हो जाएगी भाई? माध्यिका। 175 आपकी क्या हो जाएगी भाई? माध्यिका हो जाएगी। अगला करिए, डीआई दिख रही है कि दिए गए वर्षों में किस वर्ष वैक्यूम क्लीनर की बिक्री में सबसे ज्यादा प्रतिशत अंतर आया है। मतलब सबसे ज्यादा डिफरेंस या कमी हो या वृद्धि हो, कोई भी हो सकती है। तो कौन से सालों में आया है? 2013 से 17 में, तो 13 में 50 है, ऑप्शन से ले लो, 17 में 30 है, तो दो बटे पांच चालीस परसेंट का ड्रॉप है। तो इस वाले केस में 40% का ड्रॉप आ रहा है। 16 और 17 में, 16 17 में पांच, पच्चीस बटे पचपन, तो ये हो गया भाई पचम पच्चीस और पांच से काटा ग्यारह बार, तो पैंतालीस परसेंट, पैंतालीस पॉइंट पैंतालीस परसेंट। चौदह से सोलह में, चौदह में पैंतीस, सोलह में पचपन, तो बीस बटे पैंतीस, तो पांच चौके बीस, पांच सत्ते पैंतीस, चौदह चौके छप्पन, सत्तावन परसेंट के आसपास, सत्तावन पॉइंट चौदह परसेंट। चौदह और पंद्रह में दस बटे पैंतीस, तो वैसे भी ये तो नहीं है, तो मैक्सिमम पूछा गया है, I think C will be your right answer. ठीक है, सत्तावन परसेंट के आसपास। अंतिम एंड आठ लड़के बारह लड़कियां मिलकर एक प्रोजेक्ट को पांच दिनों में, आठ लड़के हैं बारह लड़कियां हैं, मिलकर एक प्रोजेक्ट को पांच दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि एक लड़के को अकेले उस प्रोजेक्ट को पूरा करने में पचास दिन लगते हैं, एक लड़के को अकेले उस प्रोजेक्ट को पूरा करने में पचास दिन लगते हैं, तो उसी प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए अकेले एक लड़के को कितना टाइम लगेगा? तो पांच से काटा हमने दस बार, तो ये हो गया सर जी, हम्म, ओके, एक लड़के को, ठीक है, तो यहाँ दो लड़के बराबर बारह लड़कियां, लड़के और लड़की का जो रेशो आ रहा है वो छः बटे एक आ रहा है। टोटल वर्क बॉयज छः इंटू पचास तीन सौ, तो एक अकेली एक लड़की करे तो तीन सौ दिन लग जाएंगे, थ्री हंड्रेड डेज अकेली लड़की करे तो। सेशन कैसा लगा दिल से बताना। आप हमारी एप्लीकेशन से नहीं जुड़े हैं तो जुड़िए, बेस्ट प्राइस एवर आप लोगों को मिल रहा है एप्लीकेशन पर। जितने भी फाउंडेशन बैच में आप जुड़ोगे उसमें बेस्ट प्राइस मिलेगा। आरआरबी बैच में जुड़ोगे, इतने रुपए का आरआरबी बैच है, लेकिन इसके साथ सारे फाउंडेशन बैचेस, बूस्टर बैच आपको मैंने फ्री दिया है इसमें, और ऐसे ही एडिशनल बेनिफिट जैसे बेसिक साइंस सब कुछ मिलने वाला है इसके अंदर। अलग से जो भी बैच आएगा वो आपको यहां दे दिया जाएगा। अब या तो आने वाले समय में कॉस्टिंग भी लें, लेकिन बहुत कम। तो आप लोग आरआरबी बैच में अगर आप जुड़ रहे हैं तो आप ऑल रेलवे एग्जाम्स की ध्यान रखते हुए जुड़े, पूरे फाउंडेशन बैचेस, ये सारे बैचेस जो हैं ये इसके अंदर भी मिलते हैं आपको एज it is. तो अलग अलग भी ले रहे हो तो अच्छी बात है, जैसे मैथ जिसको पढ़नी है मैथ पढ़ ले, रीजनिंग जिसको पढ़नी है रीजनिंग, साइंस जिसको पढ़नी है साइंस, जीके जिसको पढ़नी है जीके। अगर आप सारी सब्जेक्ट में शुरू से तैयारी करना चाहते हो तो आप शुरू से तैयारी करो, आपके पास एक बैच मिलेगा, जो वीडियो हो चुकी है वो रिकॉर्डेड मिल जाएंगी। आज से लोगे तो आज से एक साल की वैलिडिटी मिल जाएगी, और अपने मनपसंद टाइम टेबल के बनाकर देखो, यहां वही वाली बात है, जीतेगा वही जो लड़ेगा सही। आपको खुद के अंदर कॉन्फिडेंस लाना है, कोई बाहर की चीज आपको पढ़ा नहीं रही है। अगर आपको घर के अंदर मोटिवेशन दिख रहा है, आपके मम्मी पापा दिख रहे हैं, आप खुद अपने आप को देख पा रहे हो कि अगर नहीं बनूंगा कुछ तो क्या होगा, तो डेफिनेटली आपको यही चीज मोटिवेट कर सकती है पढ़ने के लिए। आप मैथ्स को अच्छा करिए, आसपास पढ़ाइए, क्योंकि बहुत तरीके से यहां पढ़ाया गया है आप लोगों को, तो आप जो आप कर सकते हैं, तो आप पढ़ाना एक ऐसा काम है जो बढ़ता जाएगा अगर आप नॉलेज लेते जाओगे तो। पेड कोर्स में जाइए, अपने बैचेस को सेलेक्ट करिए, अपनी तैयारी करिए, ज्वाइन करिए। और ये इसी साल का वक्त है, आपको पता है कैलेंडर फिक्स है, रेलवे की वैकेंसी आने वाली है, तो भाई पढ़ लो, पढ़ लोगे तो होगा, अब नहीं पढ़ोगे तो फिर बहाना, अरे यार ये तो वैकेंसी आ गई यार, मैं तो पढ़ा ही नहीं था कि मुझे लगा कि अब क्या हो जाएगा, फिर तुम ही रोते रोते आओगे मेरे पास, सर अब क्या कर लें सर, बीस दिन बचे हैं। प्रॉब्लम है ना बेटा। जब मैं बोलूंगा कि बेटा जब सॉल्यूशन था तब तुम प्रॉब्लम नहीं समझते थे, और जब अब प्रॉब्लम आ चुकी है तब तुम सॉल्यूशन नहीं समझ पा रहे हो। तो बेटा उस समय की बात ना करते हुए इस समय की बात करते हैं। जिनको जुड़ना है लिंक आएगी, लिंक पे क्लिक करके जुड़ जाना बेटा, ठीक है। बढ़िया पढ़ाई करो, टेंशन मत ही लो, ठीक है ना। बूस्टर वूस्टर सब बैच आपको मिल जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।